तो गाइस साल 2023 में shahrukh khan ने एक तरफा बॉलीवुड पर राज किया। सबसे पहले pathaan के साथ जोरदार कमबैक करके, फिर जवान के साथ साल के बीच में और डंकी के साथ साल को खत्म किया। डंकी ने वैसे तो pathaan जवान जितना कलेक्शन नहीं किया, पर फिर भी एक नॉन एक्शन जॉनर की मूवी भी लगभग 500 करोड़ का कलेक्शन वर्ल्ड वाइड कर चुकी है। That means shahrukh khan ने एक ही साल में 2500 करोड़ रुपए के ऊपर का कलेक्शन करके बताया है और वो अमेजिंग रहा है। अभी तक कोई एक्टर ऐसा नहीं कर पाया है। साल 2024 में तो shahrukh khan की कमी हमें कल ही रही है और फाइटर जैसी मूवी के फ्लॉप हो जाने के बाद थोड़ा सा डर भी लग रहा है कि साल 2024 कहीं वापस से वो एरा तो नहीं ले आया है जब बॉलीवुड की मूवीज लगातार बॉयकॉट गैंग की वजह से कोई देख नहीं रहा था, बैक टू बैक फ्लॉप हो रही थी। लेकिन इस साल भी बहुत अच्छी अच्छी मूवीज लाइंड अप है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी shahrukh khan की कमी तो खलने वाली है। लेकिन क्या आप जानते हो कि अगले साल भी shahrukh khan की कोई मूवी लाइंड अप नहीं है। लेकिन इसी बीच कुछ कुछ बीच में खबरें आ रही थी कि shahrukh khan शायद द किंग नाम की मूवी कर रहे हैं सुहाना खान के साथ, पर उसमें भी शायद उनका गेस्ट अपीयरेंस होगा। लेकिन अभी-अभी एक ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है कि shahrukh khan ने एक मूवी साइन कर ली है जो इस साल एंड में फ्लोर्स पर आ जाएगी, मतलब उसकी शूटिंग स्टार्ट हो जाएगी, बनना स्टार्ट हो जाएगी और हमें वो मूवी देखने मिलेगी साल 2026 में। पहले ये मूवी कौन सी है? जी हाँ, ये मूवी है pathaan 2, यानी ये वही मूवी जिससे shahrukh khan ने अपना कमबैक किया था। स्पाई यूनिवर्स की movie Pathaan 2 shahrukh khan sign कर चुके हैं, ये बात कंफर्म हो चुकी है। इवन आदित्य चोपड़ा ने बोला है कि वो pathaan 2 पर पिछले एक साल से काम कर रहे हैं। स्क्रिप्ट फाइनल हो चुकी है, shahrukh khan को समझ में आ चुकी है मूवी और अब वो इसे साइन कर चुके हैं और shahrukh khan इसकी शूटिंग दिसंबर में स्टार्ट कर देंगे, 2026 में दिखाई देगी। अगले साल स्पाई यूनिवर्स की वॉर 2 हमें दिखाई देने वाली है एंड उसके बाद में I don't think seventh movie, भाई स्पाई यूनिवर्स की एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है, टाइगर 3, वॉर, pathaan, पांच ही तो मूवी हुई है। छठी मूवी है हमारी वॉर 2 और सातवीं मूवी है आई थिंक pathaan 2। शायद इस बीच आलिया भट्ट वाली स्पाई यूनिवर्स की मूवी भी रिलीज होगी, इसीलिए नेट पर और सब जगह आर्टिकल्स में जहां पर मैंने रिसर्च मारा ये लिखा हुआ आ रहा है कि ये एट्थ मूवी होगी स्पाई यूनिवर्स फ्रेंचाइज की। तो वॉर 2 तो सिक्स्थ मूवी है, तो सेवेंथ मूवी कौन होगी अभी ये शायद पता नहीं, बट जहां तक मुझे लग रहा है ये आलिया भट्ट वाली, अ, स्पाई यूनिवर्स की मूवी होने वाली है, जो फर्स्ट फीमेल बेस्ड मूवी होगी एंड उसके बाद में 2026 में pathaan 2 आने वाली है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप सब लोग जानते हो कि सलमान और शाहरुख pathaan वर्सेस टाइगर वाली मूवी के अंदर साथ में आने वाले हैं। तो ऐसा कहा जा रहा है कि pathaan 2 कुछ ऐसे एंड पर खत्म होगी जहां से शाहरुख यानी कि pathaan और सलमान यानी कि टाइगर की बीच में इनकी दोस्ती टूट के दुश्मनी स्टार्ट हो जाएगी। अब चलो ये बात तो हो गई, लेकिन सवाल ये है कि क्या लोग अब इस तरीके की मूवी को देखकर ऊब गए हैं? फाइटर का हाल हम सब लोग देख चुके हैं, हम टाइगर 3 का हाल देख चुके हैं, यानी कहीं ना कहीं देशभक्ति, India versus Pakistan, raw, ISI, terrorist, Kashmir के मुद्दे।
बॉम्ब स्क्वाड, ये सब चीजें देखकर शायद अब हम लोग ऊब गए हैं और शायद यही कारण है कि इस तरीके की मूवीज ने pathaan 2 के बाद काम करना बंद कर दिया। लोगों को मास मसाला मूवी चाहिए जैसे जवान थी, लेकिन उन्हें अब टाइगर 3 जैसी, फाइटर जैसी कितनी अच्छी मूवी हो, देशभक्ति के ऊपर अब थोड़ा सा लोगों को ब्रेक चाहिए। तो क्या shahrukh khan ने 2026 के लिए ये मूवी साइन करके सही किया? क्या 2026 तक वॉर 2, आलिया भट्ट की स्पाई थ्रिलर, ऐसी और भी मूवीज आने वाली है, तो क्या तब तक लोग और ज्यादा ऊब जाएंगे और इस मूवी को बिल्कुल सिरे से नकार देंगे? या shahrukh khan का क्रेज, उनका पावर जनता को वापस से थिएटर लेकर आ सकेगा? वेल, देखो, shahrukh khan में पावर तो है, डंकी जैसी मूवी को भी वो थिएटर तक लोगों को खींच लाए थे देखने के लिए, लेकिन राजकुमार हिरानी की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी ने भी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया था जितना कि वो कर सकती थी। यानी pathaan जवान के बाद डंकी ने shahrukh khan को उनकी उम्मीद के अकॉर्डिंग रिजल्ट नहीं दिया है। ये बात आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, कोई डिनाई नहीं कर सकता। तो क्या ये मूवी जो shahrukh khan pathaan 2 करने वाले हैं, क्या ये मूवी का भी हाल वही होने वाला है जो डंकी या फाइटर या टाइगर 3 का हुआ, या pathaan और जवान की तरह ये मूवी भी बॉक्स ऑफिस पर सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी? वेल, जवाब शायद क्लियर है, मुश्किल है। shahrukh khan का पावर और स्पाई यूनिवर्स का सपोर्ट अगर मिला तो ये मूवी अच्छा खासा परफॉर्म करेगी, लेकिन भाई जनता का मूड ही फाइनल डिसाइड करता है कि क्या होगा। एनिमल एक अलग सेक्शन की मूवी थी, लोगों ने देखी। गदर एक अलग टाइप की मूवी थी, बचपन का प्यार था उससे तो लोगों ने देखी, लेकिन फाइटर के साथ लोग कनेक्ट नहीं कर पाए। टाइगर 3 तो पार्ट 2 पार्ट 1 के बाद आई है, लेकिन फिर भी लोगों ने उसको उतना प्यार नहीं दिया। तो कहीं ना कहीं pathaan 2 के लिए मेरे अंदर एक 50-50% रेशो नजर आ रहा है, कभी इधर कभी उधर, कभी हिट कभी एवरेज। तो भाई ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन इस अनाउंसमेंट को सुनकर तो मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं। वेल, आप लोग एक्साइटेड हो या नहीं कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, और चैनल पर नए हो तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मेरा जो नया वीडियो आने वाला है उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और मैं जो आप लोगों के लिए प्यारी प्यारी गरम गरम खबर लेकर आया हूं वो तुरंत आप तक पहुंच जाए। वेल, वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हस्ता ला विस्ता दोस्तों।